लोकसभा चुनाव में भाजपा मुस्लिम वोटरों को साधने में जुट गई है। इसके लिए देश भर में भाजपा द्वारा खासकर मुस्लिम समुदाय के लिए संवाद कार्यक्रम शुरू किया गया, जिसके तहत भाजपा नेता मुस्लिम समुदाय में जाकर मोदी सरकार की 10 साल की उपलब्धियां गिना रहे हैं। हिमाचल प्रदेश में भी इस कार्यक्रम का आगाज किया गया, जहां पर प्रदेश भाजपा अल्पसंख्यक मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष बिलाल शाह सहित अन्य पदाधिकारियों ने ईदगाह सहित अन्य क्षेत्रों में जाकर मुस्लिम समुदाय के लोगों के साथ संवाद किया और मोदी सरकार की दस साल की उपलब्धियों का बखान किया। भाजपा अल्पसंख्यक मोर्चा के अध्यक्ष बिलाल अहमद शाह ने कहा कि इसमें लोगों के साथ विभिन्न मामलों पर चर्चा की जा रही है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सरकार में 10 साल में कितना विकास हुआ और किस वर्ग के लिए सरकार ने क्या काम किया, इनके बारे में विस्तार से बात किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि अल्पसंख्यक समुदाय के हित में केंद्र सरकार ने जो विकासात्मक कार्य किए उनकी भी जानकारी यहाँ दी जा रही है। देश में अमन चैन बरकरार रहे, इसके लिए मोदी सरकार ने बेहद प्रयास करके देश को नए मुकाम पर पहुंचाया है। उन्होंने कहा कि विपक्षी दल हमेशा भाजपा को मुस्लिम विरोधी बताकर अपनी राजनीति करता आया है, लेकिन बीते दस सालों में देश में कहीं भी दंगे नहीं हुए और कश्मीर से 370 हटाई गई व कश्मीर में अमन चैन वापस आ गया, आतंकवाद का भी अंत हो गया है। भाजपा के राज में मुस्लिम समुदाय सबसे ज्यादा अपने आप को सुरक्षित महसूस कर रहा है। उन्होंने कहा कि लोकसभा चुनाव में इस बार भी 400 से ज्यादा सीटें जीतकर पीएम मोदी दोबारा से देश के प्रधानमंत्री बनेंगे। प्रदेश के मुस्लिम समुदाय भी भाजपा के साथ काफी तादाद में जुड़ रहे हैं।
जैसे कि हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी जमाल सिद्दीकी जी और राष्ट्रीय महामंत्री गौतम जी और नड्डा जी के एक कार्यक्रम के तहत पूरे हिंदुस्तान में आज स्नेह संवाद कार्यक्रम का हमें टास्क दिया गया है और हर हर प्रदेश को अलग अलग टास्क दिया गया। हिमाचल को भी ये टास्क दस तारीख का दिया गया था। तो पूरे हिमाचल में, में मेरे अल्पसंख्यक स्नेह संवाद के कार्यक्रम हो रहे हैं। हमारे शिमला में भी आज हमने चौड़ा मैदान में एक कार्यक्रम कर दिया है, एक ईदगाह में रखा है, इसके बाद हम एक जतोग में कार्यक्रम हमारा होना है। छोटे छोटे संवाद है हमारे ये। इस संवाद के थ्रू जैसे कि आपको भली भांति पता है कि 2014 में जब मोदी जी सत्ता में आए थे, उस वक्त एक भ्रम भ्रांति फैलाई जा रही थी कि जब भी भाजपा सरकार सत्ता में आती है तो मुसलमानों के साथ भेदभाव किया जाता है, उनके साथ कोई ठीक संबंध नहीं रखे जाते। लेकिन 2014 से लेकर आज 10 साल मोदी जी से, सर, सरकार में हो गए हैं। उसी के तहत जो छोटे छोटे संवाद है कि मुसलमानों से 370 धारा खत्म हुई है तो कश्मीर में 370 से क्या बदलाव आया है। आज किसान निधि योजना में कितने मुसलमानों को किसान जब बैंक अकाउंट खोले कितने लोगों को वहाँ पे पैसा जा रहा है। पीएम आवास योजना के तहत कितने लोगों को घर मिला है। 2014 से लेकर 2024 तक कितने परसेंटेज लोगों की एजुकेशन में बढ़ावा हुआ, कितने लोग मुस्लिम लोग जो है गवर्नमेंट जॉब में आए हैं। तो हमें छोटे छोटे आंकड़े लेकर हम पूरे प्रदेश में जा रहे हैं और मोदी जी की ये जो योजनाएं हैं लगातार, ये तो बहुत कम योजनाएं बताएं, और भी सारी योजनाएं लोगों की लगातार योजनाएं हम बता रहे हैं और लोगों के छोटे छोटे घरों में जाके हम संवाद कर रहे हैं, लोग हमारे को वेलकम कर रहे हैं और वो समझ रहे हैं कि वाकई में दंगों में कितनी कमी आई है। पूरे 2014 से लेकर आकर 2024 में ये ऐसे बोलते थे कि जहाँ भाजपा सरकार होती वहाँ दंगे होते हैं, तो हम आंकड़े लेकर आए हैं कि बताएं कहाँ पे दंगे हुए। अगर अगर भाजपा इतनी ही आप मुसलमानों से हेट करती तो कश्मीर में भी दंगे होने देते, यूपी में भी दंगे होने थे, पूरे हिंदुस्तान में दंगे होने होने चाहिए थे, लेकिन दंगा कहीं नहीं हुआ। मोदी सरकार सबका साथ, सबका विश्वास, सबका विश्वास लेके वो काम चल रही है, काम कर रही है। उसी के तहत ये स्नेह संवाद पूरे जो है ट्राइब हमारे पूरे हिमाचल में चली है। आज पूरे हिमाचल में छोटे छोटे कार्यक्रम ये हो रहे हैं। ये आज हम यहाँ से मुहिम लेकर चल रहे हैं और ये मुहिम पूरे जब तक लोकसभा चुनाव मोदी जी को दोबारा से 400 का पार जो हमारे नारा लगाया है, और ऐसे ही नहीं बोल रहे 400 का पार, हम अपने काम को लेकर वहाँ जा रहे हैं और लोग उस काम पे मोहर लगा रहे हैं कि वाकई में अगर आप 400 की पार की बात कर रहे हैं तो वो 400 की पार होकर रहेगा, क्योंकि मोदी जी ने अपना काम किया।